तो दोस्तो इस टाइम किसी फिल्म का जबर्दस ग्रेज बना हुआ है तो वो फिल्म है गदर टू हर कोई इस फिल्म और इस फिल्म के गानों का बेसबरी से इंतिजार कर रहा है और करे भी क्यों ना 21 साल बाद अब हमें इस जबर्दस एक्शन फिल्म का सीक्वल देखने को मिलने जा रहा है 2001 में जब इस फिल्म का पहला पार्ट यानि गदर रिलीज हुआ था तो इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पे भी गदर मचा दी थी इस फिल्म के पहले पार्ट का वो आइकॉनिक हैंट पंप सीन तो हर किसी को बिलकुल यादी होगा जिसमें सन्नी देवल गुंडों से भिड़ने के लिए हैंट पंप भी उखाड लेते हैं इस सिन पर कितनी सीटियां और तालिया बजी थी जो कि सिनेमा हॉल में देखने वाले इसे कैसे भूल सकते हैं तो वहीं जब से इस फिल्म के सीक्वल की अनाॉसमेंट की गई है तो हर को इस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार कर रहा है और जब से फैंस को ये पता चला है कि गदर टू में गदर फिल्म के दो सौंग भी हमें सुनने और देखने को मिलेंगे तब से फैंस की एकसाइटमेंट इस फिल्म को लेकर और बढ़ गई है जिया दोस्तो आपको बताना चाहेंगे कि इस फिल्म में हमें गदर के दो सौंग उड़ जा काले कावा और मैं निकला गड़ी लेके सुनने को मिलेंगे और इस सौंग को कोई और नहीं बलकि जुबी नौटियाल गा सकते हैं जिया दोस्तो हाले में जुबी नौटियाल ने दैनिक भासकर से अपने नए गाने के बारे में बात की है उनसे पूछा गया कि अपने आने वाले गानों के बारे में बताईए तुनों ने बताया कि इस साल उनके दो फिल्मों में गाने आने वाले ह एक है मिसन मजनू जो कि सिधार्ट मलोतरा और रस्मी का मंदाना स्टारर फिल्म है जो कि इसी साल रिलीज होने वाली है और दूसरी जो फिल्म है वो है गदर टू जिया दोस्तो जुबिन नौटियाल ने ये कन्फरम कर दिया है कि उनकी आवाज हमें गदर टू फिल्म में सुनने को मिलेगी जैसा कि आपको पताई है कि जुबिन नौटियाल जातर ओल्ड सौंग के ही रिमेक लाया करते हैं तो ऐसे में ये सौंग भी गदर के पहले पार्ट के सौंग उड़ जा काले कावा और मैं निकला गड़ी लेकर ह हो सकता है जैसा कि मेकर्स ने भी कुछ महीनों पहले ये साफ तोर से कहा था कि गदर टू फिल्म में हमें पहले पार्ट के दो गाने सुनने को मिलेंगे उड़ जा काले कावा और मैं निकला गड़ी लेके फिलाल दोस्तों आप कितना एक्साइटेड है गदर टू फिल्म औ हमारे चैनल गौसीप आला को सस्क्राइब भी कर लें